नमस्कार, आपका हमारे vrat katha चैनल पर स्वागत है। दोस्तों, हिंदू धर्म में सभी एकादशी तिथियों का विशेष महात्म्य बताया गया है। पूरे साल में 24 एकादशी तिथियां पड़ती है, जिनमें एक महीने में दो एकादशी तिथियां पड़ती है। सभी एकादशी तिथियों में विष्णु भगवान का पूजन करने का विशेष महत्व है। इन्हीं एकादशी तिथियों में से आषाढ़ माह के शुक्ल पक्ष में होने वाली देवशयनी एकादशी विशेष महत्व रखती है। इस एकादशी तिथि को सभी तिथियों में श्रेष्ठ बताया गया है और ऐसी मान्यता है कि इस दिन भगवान विष्णु का पूजन करने से सभी मनोकामनाएं पूर्ण होती है। ऐसी मान्यता है कि आषाढ़ माह के शुक्ल पक्ष में पड़ने वाली देवशयनी एकादशी के दिन विष्णु भगवान पाताल लोक में शयन करने चले जाते हैं। इसी वजह से इस एकादशी को देवशयनी एकादशी के नाम से जाना जाता है। हिंदू मान्यताओं के अनुसार इस दिन भगवान विष्णु समेत अन्य देवता भी निद्रा में चले जाते हैं और सृष्टि का संचालन भगवान शिव के हाथों में आ जाता है। इसीलिए ही देवशयनी एकादशी के बाद से सावन के महीने की शुरुआत हो जाती है। आइए जानते हैं देवशयनी एकादशी के शुभ मुहूर्त के बारे में। तो इस साल आषाढ़ महीने के शुक्ल पक्ष की देवशयनी एकादशी तिथि का प्रारंभ 9 जुलाई को शाम चार बजकर उनचालीस मिनट से होगा और एकादशी तिथि का समापन 10 जुलाई को दोपहर दो बजकर तेरह मिनट पर होगा। उदया तिथि के अनुसार देवशयनी एकादशी का व्रत 10 जुलाई को रखा जाएगा और एकादशी तिथि का पारण 11 जुलाई को सुबह पांच बजकर इकतीस मिनट से लेकर सुबह आठ बजकर सत्रह मिनट तक किया जाएगा। देवशयनी एकादशी का हमारे हिंदू धर्म में विशेष महत्व है। इस एकादशी से ही चतुर्मास का आरंभ हो जाता है। इस एकादशी तिथि में भगवान विष्णु जी की विशेष पूजा की जाती है, जिससे समस्त मनोकामनाएं पूरी होती है। धर्म शास्त्रों में ऐसा माना जाता है कि इस दिन से भगवान विष्णु देव निद्रा में चले जाते हैं और सृष्टि का संपूर्ण भार शिव जी के हाथों में आ जाता है। इस दिन से लगभग चार महीने तक यानी देव उठनी एकादशी तक मंगल कार्यों को करने की मनाही होती है। ऐसा माना जाता है कि एकादशी के दिन से ही शिव पूजन करना विशेष रूप से फलदायी होता है। चूंकि देवशयनी एकादशी से चतुर्मास का आरंभ होता है, इसीलिए इस दिन विष्णु जी का पूजन विशेष लाभकारी होता है। अब आइए जानते हैं देवशयनी एकादशी की पूजा विधि। तो देवशयनी एकादशी के दिन सुबह जल्दी उठकर स्नान आदि से निवृत्त हो जाएं।
उसके बाद घर के मंदिर में दीप प्रज्वलित करें और भगवान विष्णु का गंगा जल से अभिषेक करें। भगवान विष्णु को पुष्प और तुलसी दल अर्पित करें। इसके बाद भगवान विष्णु की आरती करें, भगवान को भोग लगाएं। इस बात का विशेष ध्यान रखें कि भगवान को सिर्फ सात्विक चीजों का भोग लगाया जाता है। भगवान विष्णु के भोग में तुलसी को जरूर शामिल करें। ऐसा मान्यता है कि भगवान विष्णु तुलसी के बिना भोग ग्रहण नहीं करते हैं। इस पावन दिन भगवान विष्णु के साथ ही माता लक्ष्मी की भी पूजा करें। इस दिन भगवान का अधिक से अधिक ध्यान करें। उम्मीद है आपको देवशयनी एकादशी से जुड़ी जानकारी अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे अपने दोस्तों में शेयर करें। साथ ही इस वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।